मैंने देखा है कि दुनिया में कोचेज इतना टिपिकल proposal बनाते हैं कि पढ़ने वाला फ्रेंचाइजी नहीं लेता। तो ध्यान रखिए, हर स्केल पर किसी भी बिजनेस को फ्रेंचाइज किया जा सकता है। दुनिया का सबसे टिपिकल business proposal 10% समझ में आया, फिर मैंने 90% वालों को भेजा, भाई साहब इसको पढ़ के बताओ इसका मतलब क्या है। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी देने की कोशिश करूंगा। तो भाई साहब कोई भी उनको खून नहीं देता। We are Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobe and steel interior, offering franchisee showroom and dealership showroom pan India. You may contact my team. Business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना है तो आपके जैसे क्लोन आपके साथ होने चाहिए, और उन क्लोन्स को कहते हैं हमारे फ्रेंचाइजी, हमारे डीलर, क्योंकि वो हमारा एम्प्लॉय नहीं है। अगर इतना ही बिजनेस एम्प्लॉय बेस पर चल सकता तो हर कंपनी अपने आउटलेट अपने एम्प्लॉय से चलवाती। क्यों? क्योंकि सामने वाला व्यक्ति एम्प्लॉय है, उसका इन्वेस्टमेंट नहीं लगा हुआ, उसके, उसका माइंडसेट इस तरह से नहीं है, वो एट आवर्स वर्क करेगा, काम करेगा और चला जाएगा। लेकिन अगर सामने वाला व्यक्ति आपका एसोसिएट पार्टनर है, डीलर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, फ्रेंचाइजी है, तो वो ठीक वैसे काम करेगा जैसे आप कर रहे हैं और आपके बिजनेस के प्लान को ही फॉलो करते हुए नेक्स्ट लेवल लेके जाएगा। मैं इसलिए इंस्टीट्यूट को गारंटी से इसलिए कह सकता हूं क्योंकि 1999 से लेकर आज तक मैं इंस्टीट्यूट तो चलाता रहा हूं। मेरे इंस्टीट्यूट्स हैं mobile, computer, laptop repairing and hard working के कोर्सेज हैं, नेटवर्किंग के कोर्सेज हैं, तो वो सारे कोर्सेज हम लोग कराते हैं और पूरे इंडिया में हमारे फ्रेंचाइजी मॉड्यूल पर हमारे बिजनेस चल रहे हैं। तो franchise business या डीलरशिप बिजनेस करना है तो फर्स्ट है company owned, company operated, CO CO. Company के ही पैसे लगे हैं और कंपनी ऑपरेट कर रही है या कंपनी ही मैनेज कर रही है, कंपनी ऑपरेट कर रही है। इन्वेस्टर ने तो पैसा दे दिया है खाली कि भाई ये मेरा फिक्स अमाउंट है। जैसे चार्ली आउटला करता है कि चार्ला, चार्ली आउटला कहता है कि आप हमें 2 करोड़ रुपए दो, हम ही आपको आउटलेट बना के देंगे, हमारे ही लोग उसको मैनेज करेंगे। उसको हम बोलते हैं company owned, company operated. Franchisee owned, franchisee operated. एक व्यक्ति ने फ्रेंचाइजी ली, वही उसको चला रहा है, वही उसको बना रहा है, आपकी गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए उसी का इन्वेस्टमेंट लगा हुआ है। दैट्स मींस वो अपने आप में एक अलग कंपनी है, आप अपने आप में एक अलग कंपनी है। सिर्फ अंतर क्या है कि दोनों मिलकर एक ब्रांड पर काम कर रहे हैं और एक दूसरे की एक्सपर्टीज का इस्तेमाल करते हुए उस स्टेट में बिजनेस कर रहे हैं। हमारे जितने भी इंस्टीट्यूट हैं वो फ्रेंचाइजी ओन्ड, फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड है। फ्रेंचाइजी उसका मालिक है, फ्रेंचाइजी उसको ऑपरेट कर रहा है, गाइडलाइंस हमारी फॉलो कर रहा है। फ्रेंचाइजी ओन्ड कंपनी ऑपरेटेड कि पैसा तो फ्रेंचाइजी का लगा है, लेकिन उसको चलाने का काम है ना वो कंपनी करेगी, क्योंकि कंपनी के मन में कई बार ये क्वेश्चन होता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा फ्रेंचाइजी मेरी क्वालिटी को डाउन कर दे या मेरे स्टैंडर्ड को डाउन कर दे या मेरे, अ, ब्रांड को कहीं ना कहीं नीचे ले जाए। तो इस वजह से कई लोग क्या करते हैं, फ्रेंचाइजी ओन्ड होता तो वो फ्रेंचाइजी का है, लेकिन चलाने का मैनेजमेंट का काम कंपनी करती है। जैसे हमारे इंडिया में दो प्ले स्कूल चलते हैं, Bachpan play school franchisee owned, franchisee operated, लेकिन Mother Pride franchisee owned but company operated. कहते हैं मालिक हो आप, केबिन में बैठो, चलाएंगे हम लोग।
फाइन। नेक्स्ट हो गया कंपनी ओन्ड फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड। अब वो क्या करते हैं, एक फिक्स अमाउंट लेते हैं, बनाएगी कंपनी ओन्ड करेगी पर चलाने के लिए फ्रेंचाइजी को देगी, और फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न देते हैं। एमजी सिस्टम, बहुत सारे बिजनेस में एमजी होता है, मिनिमम गारंटी, कि मैं आपके ब्रांड पर दो करोड़ रुपए लगा रहा हूं तो कितनी मिनिमम गारंटी देंगे। हर इंडस्ट्री में नहीं होता, हमारी इंडस्ट्री में भी नहीं है, होता तो मैं भी देता किसी ना किसी को। फाइन, तो ये एक स्ट्रक्चर है। इंडिया में जो स्मॉल स्केल बिजनेस हो रहा है उनके लिए सबसे बेस्ट स्ट्रक्चर कौन सा है? फ्रेंचाइजी ओन्ड फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड। आपकी गाइडलाइंस, आपका सिस्टम, आपका मेथड, आपके सक्सेस के तरीके। बट इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप सही तरीके से ऑब्जर्व करें कि आपका फ्रेंचाइजी सही तरीके से काम कर रहा है या नहीं। तो ध्यान रखिए, हर स्केल पर किसी भी बिजनेस को फ्रेंचाइज किया जा सकता है, बशर्ते आपको सामने वाले को business proposal देना आता हो। अब business proposal ड्राफ्ट करना जब हम एक कोच से सुनते हैं ना, लगता है कितना टिपिकल टास्क है। चलो इस बात को हटा देते हैं, proposal. मैं आपसे पूछता हूं, मैं आपसे कहता हूं कि मेरा बिजनेस है, मेरी फ्रेंचाइजी ले लो, देसी तरीके से, गांव का हरियाणा का, हमारी फ्रेंचाइजी ले लो जी अपने अपने राज्यों में। तो आप क्या पूछोगे मुझसे? अब आप सबसे पहले क्या पूछोगे, कितने पैसे लगेंगे, नंबर वन। आ गया पहले सवाल का जवाब। दूसरा क्या पूछेंगे, कितना एरिया चाहिए? नहीं नहीं नहीं, कितनी जगह चाहिए। मान लो आप पैसे लगाने के लिए तैयार हैं, है ना, मैंने बता दिया दो करोड़ लगेंगे, आप तैयार हैं, लेकिन हो सकता है आपके पास जगह उतनी नहीं है। मैंने कहा जी पांच हजार गज जगह चाहिए। आपने कहा जगह तो प्राइम लोकेशन पर दो सौ गज है। तो पहला प्रश्न कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, दूसरा प्रश्न क्या, कितनी जगह चाहिए, तीसरा प्रश्न पैसे कितने कमा लेंगे, यही ज्यादातर दिमाग में आता है। चौथा प्रश्न और क्या पूछेंगे जी, देखिए बिल्कुल सिंपल है। चौथा कि खर्चे कितने होंगे। पांचवा प्रश्न सपोर्ट क्या देंगे। छोड़ दो सब proposal वगैरह, सोचो एक देसी व्यापारी आ गया और देसी व्यापारी लाला जी आ गए सब खरीदने के लिए बिजनेस, तो आप क्या करेंगे, यही पूछेंगे। लेमन लैंग्वेज में क्या पूछेंगे, सर कितनी जगह चाहिए, कितना पैसा लगेगा, क्या प्रोडक्ट है, कितना प्रॉफिट मार्जिन है, मेरे कितने मंथली खर्चे होंगे, मार्केटिंग कैसे होगी, क्या प्रोडक्ट टेस्टेड है कि मार्केट में बिकेगा, टेस्टेड है, गारंटीड है, फाइन। और क्या होगा, आपकी तरफ से सपोर्ट क्या रहेगी और गारंटी क्या चलेगा, ठीक है। और क्या होगा कि अगर नहीं चला तो क्या होगा, लास्ट यही है, ठीक है, यही सवाल है। मैंने देखा है कि दुनिया में कोचेस इतना टिपिकल proposal बनाते हैं कि पढ़ने वाला फ्रेंचाइजी नहीं लेता। टर्म्स एंड कंडीशंस का अगर आप दे दो पंद्रह पेज का, भाई साहब गारंटी है वो पंद्रह दिन बाद तक भी आपको साइन करके दे दे, क्योंकि वो खुद पढ़ेगा दस बार, उसमें से दस परसेंट समझेगा, फिर नब्बे परसेंट समझने के लिए एडवोकेट के पास जाएगा, भाई साहब मेटास का proposal आया है, समझ में ही नहीं आ रहा क्या लिखा है ये। मैंने खुद टाटा इंडस्ट्री ने मुझे एक एनडीए भेज दिया, टाटा से मेरा टाई अप हो रहा है, उन्होंने एनडीए भेजा, तो पहले मैंने अच्छे से पढ़ा दस बार, दस परसेंट समझ में आया, फिर मैंने नाइन्टी परसेंट वालों को भेजा, भाई साहब इसको पढ़ के बताओ इसका मतलब क्या है।
ठीक है, तो समझने का मतलब क्या है, business proposal बनाना दुनिया का सबसे आसान काम है। अब आपने बिजनेस किया है तभी तो फ्रेंचाइजी दे रहे हैं, तो आप अपने बिजनेस के बारे में ही बता दो। आपको सिर्फ वही बताना है जो आपने मुझसे पूछा है। proposal बनाना दुनिया का सबसे आसान काम है, और बहुत अच्छी पीपीटी ना बना सके तो वर्ड में बना के दे दो, लोग जिसको बिजनेस करना है वर्ड एक्सेल फाइल में भी proposal सेलेक्ट कर लेते हैं। फाइन। तो proposal में हमें क्या करना है, सबसे पहले अपनी, देखिए किसी भी व्यक्ति को business proposal बेचना है ना, तो पहले अपनी कंपनी की प्रोफाइल बताओ कि हम कौन है। किसने कहा था कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। और लोगों ने क्या किया उनके लिए, भारत की जय हिंद फौज, आजाद हिंद फौज वो बना दी। क्यों बनाई? क्योंकि सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। उन्होंने गारंटी ली थी इस बात की। अगर वो कहते तुम मुझे खून दे दो मैं आजादी देने की कोशिश करूंगा, तो कोई देता? कहते भाई तेरी कोशिश में हम मर जाएं। बिलीव मी, अगर वो ये कहता कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी देने की कोशिश करूंगा, तो भाई साहब कोई भी उनको खून नहीं देता। उन्होंने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कहा कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ठीक यही बात किसी भी बिजनेस पर लागू होती है कि तुम मुझे अगर पैसे दोगे ना तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि यह बिजनेस जिसको सक्सेसफुली मैं रन कर रहा हूं ठीक वैसे ही आपके एरिया में करूंगा। और उसका प्रूफ क्या है? उसका प्रूफ ये मैं सक्सेसफुल बिजनेस चला रहा हूं। और उसका प्रूफ क्या है? मेरी प्रोफाइल क्या एस्टेब्लिश मेरी कंपनी कब हुई, वो, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइट पर जाके चेक कर लेगा झूठ बोल रहा है या नहीं। मैं अगर कहता हूं मेरी पब्लिक लिमिटेड कंपनी 2015 में बनी, तो कोई भी चेक कर सकता है, मेटास ओवरसीज लिमिटेड एस्टेब्लिशमेंट आ जाएगा आपके सामने किस डेट को बनी है। तो पहली चीज आपका एस्टेब्लिशमेंट, आपका विजन क्या है। मैं कहूं कि मेरा विजन तो यही है जी, हमने कमाया और खूब दबा के खाया और घर में अपनी प्रॉपर्टी बनाई, बाहर में जाए दुनियादारी। वो कहेगा ऐसे बिजनेस के साथ क्यों जुड़ना है? ऐसे बिजनेस के साथ जुड़ना है जिसका विजन है कि आने वाले समय में पूरे इंडिया में हम इतना काम करेंगे, इतना डेवलपमेंट करेंगे, इतने प्रोडक्ट्स देंगे, ये सर्विसेज देंगे। हमारा गोल क्या है? हमारा गोल है कि हमारा हर यूनिट अपने आप को 10 गुना कर ले, अपने सेल्स के वॉल्यूम को 1 करोड़ से 20 करोड़ पर लेके जाए, 20 करोड़ से 100 करोड़ लेके जाए। तो आप बताएंगे ना मेरा गोल क्या है, अचीवमेंट्स क्या है। मेरे अचीवमेंट्स ये, मैंने ये काम किया हुआ है। Number 1, business excellency award organised by ITPO, international India trade fair जो लगता है, वहां पे मुझे बिजनेस अवार्ड मिला हुआ है। Successful entrepreneur of the year का अवार्ड मिला हुआ है। तो आपके अचीवमेंट्स क्या हैं और आपने किन ब्रांड्स के साथ काम किया है कि भाई ये लिस्ट ऑफ ब्रांड है, इनके साथ मैंने काम किया, ओमैक्स से लेकर पूरे इंडिया में मैं 50 ब्रांड गिना दूंगा जिनके साथ मैंने काम किया है। और उसका प्रूफ क्या है? उसका प्रूफ क्या है? जो मेरे पास बिलिंग्स है, जीएसटी बिलिंग है। तो मैंने क्या दिखाया कि मेरे अचीवमेंट्स क्या हैं, मेरे प्रोडक्ट्स क्या हैं, जिस भी प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील करते हैं उसके बारे में आप बताएंगे कि हम ये कोर्स कराते हैं, ये कोर्स कराते हैं, ये कोर्स कराते हैं, या ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट है। और उसके बाद आपके साथ अगर मैं मिलता हूं तो फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी क्या है। आप किसी ऐसे व्यक्ति के ऊपर पैसा लगा देंगे जिसको ये बताई दे कि भाई फ्यूचर में तो डूब सकते हैं हम, तो दोनों मिलकर डूबेंगे, नहीं, नहीं लगाएगा ना कोई भी। तो आप सुभाष चंद्र बोस की तरह ही कहेंगे कि हमारी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी है कि इस जोन में हम इतना बिजनेस डेवलप करेंगे और हो सके तो आपके साथ मिलकर इस जोन से आगे भी जोन पर हम जाएंगे तो आप ही के साथ मिलकर ग्रोथ करेंगे। तो क्या हो गया? सिंपल, जिन शब्दों में आप लिख सकते हैं और दूसरा व्यक्ति समझ सकता है। दुनिया का सबसे टिपिकल business proposal वो है जो टेक्निकली बना हुआ है, जिसको समझने में कई दिन लग जाते हैं। और दुनिया का सबसे आसान business proposal वो है जिसमें आप अपनी भाषा, अपनी बात, अपनी सफलता दूसरे व्यक्ति को अपने शब्दों में समझा सके और वो समझ सके। यस और नो? सिंपल। कितना पैसा लगेगा, कितनी जगह चाहिए, कितना मंथली खर्चा होगा, मेरे प्रोडक्ट में कितना ग्रॉस प्रॉफिट है, उसमें से खर्चा करने के बाद कितना नेट प्रॉफिट बचेगा, और मैं क्या-क्या सपोर्ट दूंगा मेरी तरफ से, और अगर इन केस नहीं चलता है तो हम क्या करेंगे, कैसे उसको वाइंड अप करेंगे, या कैसे उसको आगे ले जाएंगे, या कैसे उसको नेक्स्ट फॉरवर्ड करेंगे। सिर्फ इतनी बातें आप अपने शब्दों में, अपनी लैंग्वेज में, पीपीटी में कैसे भी लिख लो, आपके पास एक अच्छा business proposal बनेगा, क्योंकि सामने वाला व्यक्ति भी उस इंडस्ट्री का लेमैन है। हम लोग क्या करते हैं कि फ्रेंचाइजी या डीलर नेटवर्क बनाने के लिए उसी इंडस्ट्री के लोगों को ढूंढते हैं। दुर्भाग्यवश 100 में से 98% वो लोग जो सेम इंडस्ट्री में, वो कभी फ्रेंचाइजी नहीं लेते। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन हूं, आप एक नेटवर्किंग ऑर्गेनाइजेशन, क्या मैं फ्रेंचाइजी लूंगा? नहीं। लेकिन मुझे नेटवर्किंग का बिजनेस करना है, इस प्रोफेशन में आना है, तो मैं ऐसे व्यक्ति की फ्रेंचाइजी लूंगा जिनका एक बिजनेस मॉडल बना हुआ है। तो मेक योर बिजनेस मॉडल, सब कुछ जो आपने किया बस वही लिख दो इन्हीं स्टेप्स पे। कंपनी प्रोफाइल हो गई। अब वो बात जो मैं आपसे कह रहा था कि भाई हमें शोरूम बनाने के लिए एरिया चाहिए 1200 से 1500, इन्वेस्टमेंट लगेगी 50 से 70 लाख रुपए, प्रॉफिट रेशियो होगा 40-60, 40% आपको मार्जिन होगा, 60 हम लेंगे, मतलब मटेरियल कॉस्ट होगी उसमें, ठीक है। प्रोसेस पीरियड की इस काम को करने के लिए 30 से 45 दिन लगेंगे, कई बिजनेसेस में 60 दिन लगते हैं, कई बिजनेसेस जो 20 दिन में शुरू हो सकते हैं, तो उसको बताओ कि कितने टाइम में शुरू होगा। मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी आने वाली है, सेल्स टर्नओवर एक्सपेक्टेड क्या होगी। देखिए दो बातें हैं, आपने एक कहा था कि उस एरिया में बिजनेस चलाने की गारंटी, यस, एक एरिया में बिजनेस को चलाने की गारंटी अप्रूव्ड मॉडल है, उस एरिया में वो एक्सपेक्टेड है। जरूरी नहीं कि एक व्यापार हर जगह एक जैसा चलेगा, हो सकता है आपके यूनिट से 10 गुना ज्यादा बेहतर यूनिट किसी और का वहां चल जाए। कई मेरे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो मेरे खुद के इंस्टीट्यूट से मेरे फ्रेंचाइजी जितना मैं मेरा एक सेंटर कमाता है उतनी तो वो रॉयल्टी दे देते हैं 15% खाली। कभी भी आप अंदाजा लगा भी नहीं सकते कि जिसको आपने फ्रेंचाइजी दी है वो किस लेवल पर बिजनेस कर सकता है। मेरे चेन्नई के जो फ्रेंचाइजी हैं वो इतने बड़े लोग हैं कि अगर मैं अपनी जैसी 20 कंपनी और उसमें समा दूं तो भी वो मेरे रहेंगे चाइल्ड कंपनी, लेकिन उसके बावजूद भी वो हमसे कई गुना ज्यादा बेहतर काम कर रहे हैं, पर है फिर भी चाइल्ड कंपनी। होता है ना कि बेटा कितना भी अट्टा कट्टा हो जाएगा, रहेगा तो बेटा ही, बाप थोड़ी बन जाएगा, और कितनी भी बढ़ जाए उसकी हाइट तो रहेगा तो बेटा ही ना।
यस और नो? तो हमें क्या करना है, प्रॉफिट रेशियो क्या होगी, मंथली एक्सपेंस क्या होगा, ब्रेक इवन पॉइंट कब आ जाएगा। एक बिजनेस को जब शुभारंभ कर देते हैं ना, तो शुभारंभ करने के बाद बंदा ये पूछता है कि भाई साहब ये कब चलना शुरू हो जाएगा, ब्रेक इवन का मतलब मेरे खर्चे पूरे हो जाएंगे। उसको बताओ कि तीन महीने, चार महीने, पांच महीने तक जो खर्चा आने वाला है उससे खर्चा उठा जाएगा। आप ये बात अच्छे से बता दें तो बता देंगे कि नेक्स्ट आपका ब्रेक इवन कंप्लीट होते ही आप प्रॉफिट पर आ जाएंगे। अगर ये बात आप अपने शब्दों में नहीं बता पाएंगे तो मान लीजिए कि कोई ऐसा कंसल्टेंट नहीं है जो आपका बेस्ट business proposal बना दे और आपका proposal, आप इंडस्ट्री एक्सपर्ट होने के बाद भी किसी ऐसे व्यक्ति को proposal दे दो जो उस इंडस्ट्री के बारे में कुछ नहीं जानता, उसको टेक्निकल समझ ही नहीं आएगा। Business proposal must be like a layman language कि कोई भी व्यक्ति आसानी से समझ सके। और आरओआई वो पूछेगा मैंने एक करोड़ रुपए लगाया, कितने दिन में वापस आ जाएगा। आप बताओ अगर छह महीने में ब्रेक इवन आ रहा है तो आरओआई रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितने दिन में आ जाएगा, एक साल, दो साल, तीन साल। जिस बिजनेस का आरओआई दो से तीन साल में कवर हो जाता है वो दुनिया का बेहतरीन बिजनेस कहलाता है। तो जो कंपनी होती है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ज्यादा से ज्यादा क्लाइंट की लीड जनरेट करना, और हम पूरे इंडिया में लीड जनरेट करते हैं। फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर, इंस्टाग्राम, इसके अलावा यूनिपोल एडवर्टीजमेंट, उस जगह के इवेंट्स। आपको क्या लगता है मैं खाली सेमिनार ही करता हूं? मैं जहां सेमिनार करता हूं वहां पर पांच छह बार सेमिनार हुआ नहीं और एक शोरूम खुल गया। हर राज्य में जहां भी मैंने प्रोग्राम किया है वहां तीन से छह महीने के अंदर मैंने शोरूम जरूर खोला है, क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने कितनी भी बिजनेस की बात की, किचन तो बहुत बार बोला ही होगा, तो बहुत सारे लोगों को मेरा ही मॉडल पसंद आ जाता है। कहते हैं मॉडल तो ढूंढ ही रहे थे सर, यही बढ़िया मॉडल है। अभी सर ने बताया दीमक लग जाती है और इसमें दीमक भी नहीं लगती। तो ये बिल्कुल सिंपल स्टेप्स हैं। आप जैसी भाषा में, आपको अंदाजा नहीं है आपसे जो फ्रेंचाइजी लेने आएगा वो लेमैन है, आप बैठ के पेपर पे लिख के समझाएंगे ना, पेपर पे भी समझ जाएगा। और बिलीव मी कि जब मैं फ्रेंचाइजी ट्रेड एक्सपर्ट नहीं था, आज भी नहीं हूं, अभी मैं लर्निंग कर रहा हूं इसमें, उस समय पर मेरा proposal बना हुआ था पीपीटी में, और आज मेरे पास फ्रेंचाइजी की मीटिंग में एक रफ पेपर, प्रिंटर से एक पेपर निकाला, ये एरिया रिक्वायर्ड, ये लिख के दे दिया, यही proposal है बस। बिलीव मी, मैं proposal भी नहीं दिखाता हूं। और एक समय ऐसा आएगा आप proposal के इतने एक्सपर्ट हो जाएंगे, आपने पॉइंट्स में ही बात की, रफ पेपर पे जो मैं खुद नहीं पढ़ पाता बाद में मैंने क्या लिखा था, समझा देते हैं पूरा business proposal और फ्रेंचाइजी डील कर लेते हैं। लेकिन उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी शुरू होती है कि वो बिजनेस मॉडल वैसे ही सक्सेस हो जैसे आपने अपना खुद का बिजनेस मॉडल बनाया था, बशर्ते पैसे किसी और के हैं पर ब्रांड आपका लगा हुआ है, नाम आपका लगा हुआ है, वो ठीक वैसे ही काम करना चाहिए जैसे आप सक्सेसफुली काम कर रहे हैं। वही एफर्ट, वही एक्सपीरियंस, वही नॉलेज आपको पुट ऑन करनी है उसमें, ताकि आपका फ्रेंचाइजी सक्सेसफुल हो। और जितना ज्यादा फ्रेंचाइजी सक्सेसफुल होगा उतने ज्यादा वो रेफरेंसेस भी फ्रेंचाइजी के ही देगा। अगर लीड लीड का रेफरेंस देता है तो फ्रेंचाइजी फ्रेंचाइजी का रेफरेंस देता है, या खुद कोशिश करता है कि और राज्यों में भी मैं खोल लूं, क्योंकि बिजनेस मॉडल रन करने के लिए कंपनी पूरा सपोर्ट कर रही है।